Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सिंपल बुनाई लेके आई हूँ। सिर्फ एक रो में कंप्लीट होने वाली बुनाई है। इससे बनाने के लिए देखिए सबसे पहले आपको आपका बॉर्डर रेडी करना है। उसके बाद आप बैक साइड से एक रो प्लेन उल्टी बुन लीजिए। इसमें आपको फंदे बढ़ाने हों तो आप बढ़ा सकते हैं। उसके बाद आपकी राइट रो से ये बुनाई स्टार्ट होगी। इस बुनाई के लिए आपको दो के मल्टीपल पे फंदे लेने होंगे। ये देखिए, और राइट रो से ही बुनाई स्टार्ट होगी। देखिए बुनाई शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए आप साइड में एक एज स्टिच बुन लीजिए या उतार लीजिए। फिर उसके बाद धागा आगे, देखिए आपको एक दो फंदे उल्टे बुनने हैं। देखिए दो फंदे आपने उल्टे बुने ये। उसके बाद आपको ये फर्स्ट वाला फंदा बाहर निकाल के इस धागे को बैक साइड में करना है। फिर ये फंदे को आपको फिर इसी आपकी राइट वाली सिलाई में डालना है। फिर धागा आगे करेंगे। फिर देखिए आपको एक दो फंदे उल्टे बुनने हैं। फिर ये फर्स्ट वाले को लेफ्ट सिलाई में लेके ये धागे को बैक करके फिर इसको आपकी राइट सिलाई में डालना है। फिर धागा आगे करेंगे। फिर देखिए एक दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर फर्स्ट वाले फंदे को बाहर निकाल के धागा बैक करके फिर ये फंदे को आपको राइट सिलाई में डालना है। फिर धागा आगे, फिर देखिए एक दो फंदे उल्टे बुनने हैं। फिर फर्स्ट वाले फंदे को ऐसे निकालना है। उसके बाद धागा बैक, फिर ये फंदे को राइट सिलाई में लेना है। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से आपकी ये पूरी रो कंप्लीट होगी। ये देखिए दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे, फिर ये फंदे को फिर से राइट सिलाई में लेंगे। फिर देखिए एक दो फंदे उल्टे, फिर देखिए फर्स्ट वाले फंदे को लेफ्ट सिलाई में लेके धागा बैक, फिर इसको राइट सिलाई में ले लेंगे, फिर धागा आगे। देखिए फ्रेंड्स, फिर ये देखिए एक दो फंदे, फिर देखिए फर्स्ट वाले को आपको और लेफ्ट सिलाई में लेके धागा बैक करना है, फिर ये आपको राइट सिलाई में डालना है। देखिए अब इस वाले फंदे को आपको सीधा बुनना होगा क्योंकि ये एज स्टिच है और आपकी राइट साइड है, तो आप इससे सीधा बुन लीजिए इस तरीके से। ये देखिए ये आपकी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब आपको ये देखिए बैक रो में पूरी सिलाई आपकी उल्टी बुननी है। ये देखिए एक, ये सारे फंदे आपके उल्टे जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल इजी है, सिंपल एक ही आपकी रो में बुनाई डालनी है, बाकी बैक साइड में आपको उल्टा बुनना है। और बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती है ये बुनाई, पूरे sweater में आती है। ये देखिए, ये देखिए फिर आपकी ये राइट रो आ गई। देखिए एज स्टिच है, मैंने बुन लिया है। फिर धागा आगे वही चीज़ जो आपने फर्स्ट रो बुनी थी सेम वैसे रिपीट करनी है। देखिए एक उल्टा, दो उल्टे, फर्स्ट वाले को निकालना है, धागा बैक साइड करना है, फिर इसको निकाल के फिर आगे धागा, फिर दो उल्टे, एक दो फंदे उल्टे, फिर इसे बाहर निकाल के धागा बैक करके फिर ये फंदा ऐसे डालना है, फिर धागा आगे, फिर देखिए एक दो उल्टा, फर्स्ट को निकाल के धागा बैक, फिर फर्स्ट को और लेना है, फिर धागा आगे, फिर दो उल्टे, एक दो उल्टे, फिर धागा, ये देखिए फंदा निकालना है, धागा बैक, फिर देखिए इस तरीके से, फिर धागा आगे, फिर एक दो उल्टे, फिर फर्स्ट वाले को ऐसे निकालना है, फिर धागा बैक, फिर देखिए इस तरीके से, फिर धागा आगे, फिर एक दो उल्टे, फिर धागा, ये देखिए फंदा निकाला, फिर धागा बैक करें, फिर ये देखिए इस तरीके से, फिर धागा आगे, फिर एक दो उल्टे, फिर इस फंदे को इस तरीके से निकालना है, धागा बैक, फिर ये और ये लास्ट एज स्टिच सीधा बुन लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारी बन के आती है बुनाई। देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे थोड़ा बड़ा बड़ा बना के आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके का इसका लुक आता है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये दो चार रोज़ और बुन दी हैं, देखिए बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल बन के आई है। ये देखिए इस तरीके से आप ये दो रोज़ रिपीट करते जाएंगे तो आपकी बुनाई बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये बुनाई पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.